Welcome to new exam. आज है 13 July 2020 और 13 July 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि हम आपसे लास्ट में एक क्वेश्चन पूछेंगे, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको डेली का करंट मिलता रहे। तो चलते हैं आज के Current Affairs पर। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गृह और सामान्य प्रशासन विभाग के लिए फाइव टी पहल के तहत आठ प्रौद्योगिकी संचालित समाधान शुरू किए हैं? तो ये किस राज्य सरकार ने किए हैं? ये किए हैं उड़ीसा ने। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने गृह और सामान्य प्रशासन विभागों के लिए फाइव टी पहल के तहत आठ प्रौद्योगिकी संचालित समाधान शुरू किए हैं। उन्होंने महामारी को देखते हुए सार्वजनिक सेवाओं की ऑनलाइन डिलीवरी के लिए डेडलाइन 15 अगस्त, कितनी? 15 अगस्त 2020 कर दी। सार्वजनिक सेवाओं के लिए प्रौद्योगिकी समाधानों में Bhubaneswar land use intelligence system यानी V L U I S, क्या Bhubaneswar land use intelligence system और ई प्रवेश ऐप शामिल है। अब बात आती है उड़ीसा की, तो उड़ीसा में जो हाल ही में यहाँ के जो चीफ जस्टिस हैं उड़ीसा हाईकोर्ट के, वो चुने गए थे मोहम्मद रफ़ीक। और यहाँ पर मो जीवन पहल भी चल रही है और मो प्रतिभा पहल भी चल रही है। और यहाँ पर हीरो टू एनिमल अवार्ड मिला यहाँ, जैसे पेटा बोलते हैं, पी ई टी ए। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है जो, वो Satkosia tiger reserve, Simlipal national park और Gahirmatha wild life sanctuary, Chilka lake. अब उड़ीसा के बारे में और जानें तो उड़ीसा का जो गठन हुआ था वो हुआ था 26 जनवरी 1950 को। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। यहाँ के जो मुख्यमंत्री के बारे में आपको बता ही चुके हैं वो है नवीन पटनायक, राज्यपाल हैं गणेशी लाल। और यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश के बारे में बता चुके हैं वो है मोहम्मद रफ़ीक। लोकसभा सीटें यहाँ पर 20, राज्यसभा सीटें हैं 10 और यहाँ पर विधानसभा सीटें वो है एक सौ सैंतालीस। यहाँ पर जिलों की संख्या है वो है 30। और हम आपको बता दें कि जिलों से भी क्वेश्चन बनने लगे तो हर राज्य के आप जिले भी याद कर लीजिए। और यहाँ का जो राजकीय पशु है वो है सांभर हिरन और राजकीय पक्षी है वो है भारतीय रोलर। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में अमेरिकी नौसेना ने पहली अश्वेत महिला सामरिक विमान पायलट के रूप में किसका स्वागत किया? तो ये किसका किया इन्होंने? ये किया है मेडलिन स्वीगल का। किसका? मेडलिन स्वीगल। अमेरिकी नौसेना ने अपनी पहली अश्वेत महिला सामरिक विमान पायलट का स्वागत किया है। लेफ्टिनेंट जी मेडलिन स्वीगल ने नौसैनिक उड़ान स्कूल पूरा कर लिया और जुलाई 2020 में, कब? जुलाई 2020 में उड़ान अधिकारी इंसिग्निया, क्या? इंसिग्निया, जिसे रिंग्स ऑफ गोल्ड कहा जाता है, इंसिग्निया जिसे क्या कहा जाता है? रिंग्स ऑफ गोल्ड से नवाजा गया। 1974 में रोजमेरी मैरिनर, जो एक सामरिक लड़ाकू जेट उड़ाने वाली पहली महिला बनी। कौन बनी थी? 1974 में बनी थी। कौन? रोजमेरी मैरिनर, जो एक सामरिक लड़ाकू जेट उड़ाने वाली पहली महिला बनी। इनके बाद स्वीगल की उपलब्धि है। 45 साल से अधिक समय के बाद ये आई हैं। अब बात आती है अमेरिका की, तो अमेरिका की जो राजधानी है वो है वॉशिंगटन डीसी। यहाँ की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति वो है डोनाल्ड ट्रंप। दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में प्योर फॉर श्योर अभियान के तहत किस राज्य में दूध और डेयरी उत्पादों के नमूने एकत्रित किए जाएंगे? तो ये किस राज्य में किए जाएंगे? ये किए जाएंगे कहाँ? राजस्थान में। दूध और उसके उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए राजस्थान में एक अभियान शुरू किया गया है। दूध और डेयरी उत्पादों के नमूने 8 से 14 जुलाई, कितने? 8 से 14 जुलाई 2020 से प्योर फॉर श्योर अभियान के तहत एकत्र किए जाएंगे। सभी खाद्य सुरक्षा अधिकारियों को सभी आवश्यक उपकरण और सुविधा प्रदान की जा रही है। खाद्य सुरक्षा अधिकारियों द्वारा F S S A I app पर नमूने से संबंधित जानकारी प्रदान की जाएगी। अब बात आती है राजस्थान की, तो राजस्थान में एक चल रहा है स्वास्थ्य मित्र युक्त नियुक्त, और यहाँ पर राजकोप सिटीजन ऐप भी चल रहा है, और यहाँ पर स्माइल जो कि ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आयु ए सेहत, आयु ऐप सेहत साथी एवं टू कंसल्ट विद डॉक्टर, तो ये भी यहाँ पे चल रहा है। और हम आपको बता दें, अब बात आती है राजस्थान की, तो राजस्थान के बारे में और जानें तो राजस्थान का जो गठन हुआ था वो हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कब हुआ था? 1 नवंबर 1956 को। यहाँ की राजधानी है जयपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। कौन? अशोक गहलोत, जो कि चर्चा में, और राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। यहाँ पर लोकसभा सीटें हैं 25, राज्यसभा सीटें हैं 10 और यहाँ पर विधानसभा सीटें हैं 200।
और यहाँ पर जो पंजीकृत जीआई टैग मिला वो मिला है जयपुर के ब्लू पॉटरी, काठपुतली और संगानेरी हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन से इतनी जानकारी मिलती है। और हम आपको बता दें इसकी जो पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। और हम आपको एक बात और बता दें, हमने अपना व्हाट्सएप ग्रुप शुरू कर दिया है, तो आप कमेंट बॉक्स में या पर्सनली मैसेज करके आप हमें व्हाट्सएप नंबर दे देना, तो हम आपको ऐड कर लेंगे, वहाँ पे भी आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएंगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में जारी इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें भारत की रैंक है आठवें नंबर पर। एक नई रिपोर्ट के अनुसार दस एशिया प्रशांत देशों के बीच कैंसर की तैयारी के लिए भारत को आठवें स्थान पर रखा गया है। द इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट यानी यू ई यू आई, क्या ई यू आई की रिपोर्ट यानी एशिया प्रशांत में कैंसर की तैयारी, सार्वभौमिक कैंसर नियंत्रण की दिशा में प्रगति, ई आई यू यानी इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के कैंसर की तैयारी के सूचकांक से प्राप्त निष्कर्षों की जांच करती है। और जिसमें हम आपको बता दें ऑस्ट्रेलिया है वो है 92.4 परसेंट, दक्षिण कोरिया है 83.4 परसेंट और मलेशिया है 80.3 परसेंट, इस क्षेत्र से आगे हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने राज्यों के कला शिल्प और हथकरघा क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए कर्नाटक एमएसएमई और खान विभाग के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किसने किए? एक ही है फ्लिपकार्ट ने। फ्लिपकार्ट ने राज्यों के कला शिल्प और हथकरघा क्षेत्रों को बढ़ावा देने के लिए कर्नाटक एमएसएमई और खान विभाग के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह उन्हें ई कॉमर्स पर लाएगा। कहाँ लाएगा? ई कॉमर्स पर लाएगा और बाजार पहुंच प्रदान करेगा। फ्लिपकार्ट समर्थ कार्यक्रम के तहत भागीदारी से कर्नाटक के स्थानीय कारीगरों, बुनकरों और शिल्पकारों को अपने हॉलमार्क उत्पादों को पैन इंडिया ग्राहक आधार के रूप में प्रदर्शित किया जा सकेगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच से इतनी जानकारी तो मिलती है। अब बात आती है कर्नाटक की, तो कर्नाटक में एक प्लेटफॉर्म चल रहा है जिसका शुभारंभ हुआ है, ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म, जिसका नाम है गेट सेट गो। और यहाँ पर ऐप था मित्र ऐप और मेक संदेश ऐप भी चल रहा है। यहाँ पर कोरोना वॉच ऐप भी चल रहा है। और यहाँ पर 18 जून को मास्क दिवस मनाया गया था। और इसने कर्नाटक राज्य ने बुखार क्लिनिक स्थापित करने की घोषणा भी की है। और हम आपको बता दें कर्नाटक के बारे में और जानें तो कर्नाटक का जो गठन हुआ था वो हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। यहाँ के जो मुख्यमंत्री वो है बी एस येदियुरप्पा।
और राज्यपाल हैं वाजूभाई वाला और मुख्य न्यायाधीश यहाँ के कर्नाटक हाईकोर्ट के अभय श्रीनिवास। यहाँ पर जो लोकसभा सीटें हैं वो हैं अट्ठाईस, राज्यसभा सीटें हैं बारह और विधानसभा सीटें हैं दो सौ पच्चीस और यहाँ पर विधान परिषद भी है तो वो कितनी सीटें हैं वो है पचहत्तर और यहाँ पर जिलों की संख्या है वो है तीस। कितनी है जिलों की संख्या? तीस। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच से इतनी जानकारी मिलती है और चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने आरोग्य संजीवनी नीति की सीमा को संशोधित किया है? तो किसने किया है? ये किया है एडाई ने, यानी I R D A I, insurance regulatory and development authority of India यानी एडाई ने स्वास्थ्य और सामान्य बीमा कंपनियों को एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें आरोग्य संजीवनी पॉलिसी के लिए न्यूनतम कितने पचास हज़ार न्यूनतम पचास हज़ार रुपये की बीमा राशि और अधिकतम बीमित राशि पाँच लाख रुपए से अधिक, कितनी पाँच लाख रुपए से अधिक की पेशकश की गई है। वर्तमान में आरोग्य संजीवनी नीति न्यूनतम बीमा राशि का मूल स्वास्थ्य कवर एक लाख रुपए और अधिकतम पाँच लाख रुपए के साथ आता है। आरोग्य संजीवनी एवं मानक स्वास्थ्य बीमा योजना है जो भारत के कई स्वास्थ्य बीमा कंपनियों द्वारा पेशकश की जाती है। यह नीति एडाई ने निर्देशों के अनुसार बेची जा रही, ये एडाई के निर्देशों के अनुसार बेची जा रही है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसके साथ एक भारतीय बटालियन ने पर्यावरण पुरस्कार जीता है? तो किसके साथ जीता है? ये जीता है लेबनान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल के साथ। लेबनान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल यानी U N F I L, क्या U N F I L के साथ तैनात एक भारतीय बटालियन ने एक पर्यावरण पुरस्कार जीता है। इसे एक परियोजना के लिए सम्मानित किया गया है जिसका उद्देश्य अपशिष्ट उत्पादन को कम करना, प्लास्टिक का पुनः उपयोग करना, ग्रीन हाउस का निर्माण करना और खाद के गड्ढे की बनाना है। U N F I L mission के हेड और force commander major general Stefano Del Colonel के यूनिफिल प्रमुख ने सात मिशन संस्थाओं को वार्षिक पर्यावरण पुरस्कार दिया। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन के अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया की स्वतंत्र समीक्षा की घोषणा की है। निम्नलिखित में से कौन समीक्षा का नेतृत्व करेगा? तो ये कौन करेगा? ये करेगा एलन जॉनसन सरलीफ और हेलेन क्लार्क, यानी दोनों जन का नेतृत्व करेंगे।
बात आती है तो हम अगर आपको इसके, इसके बारे में बता रहे हैं डब्ल्यू एच ओ की, तो डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन महामारी की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया की स्वतंत्र समीक्षा की घोषणा की है। पूर्व लाइबेरियाई राष्ट्रीय राष्ट्रपति एलन जॉनसन सरलीफ नोबेल शांति पुरस्कार विजेता जो कि और न्यूजीलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री हेलेन क्लार्क समीक्षा का नेतृत्व करेंगे। इसके नवंबर 2020 में अंतरिम रिपोर्ट और मई 2021 में विश्व स्वास्थ्य विधानसभा की 2021 की मूल रिपोर्ट देने की उम्मीद है। अब बात आती है डब्ल्यू एच ओ की, तो यानी डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसके वर्तमान में जो महानिदेशक है वो है टेड्रोस अदनोम और यहाँ के जो उप महानिदेशक है वो है सौम्या स्वामीनाथन। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी एम ई I T Y और डिजिटल इंडिया के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की? तो ये किसने की है? ये की है टी हब ने। टी हब ने इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एम ई I T Y और डिजिटल इंडिया के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है। टी हब पूरे भारत में हार्डवेयर और आई ओ टी, क्या आई ओ टी स्टार्टअप के लिए डिजिटल इंडिया के स्केल अप कार्यक्रम का नेतृत्व करेगा। एम ई I T Y और डिजिटल इंडिया का लक्ष्य स्टार्टअप्स को बड़े पैमाने पर अवसर प्रदान करना है और उन्हें निवेश और नए बाजार पहुंच के रूप में तैयार करना है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वारा सफलतापूर्वक कितने नागरिकों को समुद्र के द्वारा उनकी मातृभूमि में वापस लाने के बाद समाप्त हो गया है? तो कितने लाए? ये लाए समुद्र सेतु ऐप के उसके द्वारा, ऑपरेशन के द्वारा 3992। ऑपरेशन समुद्र सेतु जिसे कब चलाया गया था? 5 मई को चलाया गया था, 2020 को लॉन्च किया गया था। सफलतापूर्वक 3992 भारतीय नागरिकों को समुद्र के द्वारा उनकी मातृभूमि में वापस लाने के बाद समाप्त कर दिया गया है। कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच विदेशियों और भारतीयों को वापस लाने के लिए राष्ट्रीय प्रयास के एक भाग के रूप में इसे लॉन्च किया गया था। 55 दिनों से अधिक, कितना? 55 दिनों से अधिक समय तक चले इस ऑपरेशन में भारतीय नौसैनिक जहाज जल अश्व और ऐरावत शार्दुल और मगर में भाग लिया। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
हाल ही में महाराष्ट्र सरकार किस बैंक के साथ एक तनाव कोष स्थापित कर रहा है? तो ये किस बैंक के साथ कर रहा है? ये कर रहा है एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक के साथ। भारतीय स्टेट बैंक के साथ महाराष्ट्र सरकार ने एक तनाव कोष स्थापित किया है। यह मुंबई महानगर क्षेत्र यानी एम एम आर मुंबई महानगर क्षेत्र और राज्य के अन्य शहरी क्षेत्रों में रुकी हुई झुग्गी पुनर्वास परियोजना को फिर से शुरू करेगा। ऐसी परियोजनाओं को पुनर्जीवित करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से सरकार इस निधि में 700 करोड़ रुपए, कितने? 700 करोड़ रुपए और 1000 करोड़ रुपए तक का निवेश करेगी। अब बात आती है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र में जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हाल ही में नियुक्त हुए थे वो थे दीपांकर दत्ता। और यहाँ पर जो नेशनल पार्क है संजय गांधी, गुगुमल और ने नवेगांव नेशनल पार्क। यहाँ पर जो मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य बना है महाराष्ट्र। और Shivaji in South Block the unwritten history of pride people जो कि गिरीश कुमार। अब बात आती है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के बारे में जान लेते हैं। और महाराष्ट्र का जो गठन हुआ था वो हुआ था एक मई 1960 को। यहाँ की राजधानी मुंबई और शीतकालीन राजधानी नागपुर। यहाँ के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार और यहाँ के जो चीफ जस्टिस हम आपको बता चुके हैं दीपांकर दत्ता। यहाँ पर लोकसभा सीटें अड़तालीस, राज्यसभा सीटें उन्नीस, विधानसभा सीटें दो सौ अठासी और यहाँ पर विधान परिषद भी बहुत सीटें कितनी अठहत्तर यानी सेवेंटी एट। यहाँ पर जिलों की संख्या है वो है छत्तीस। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बांध है हम आपको राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बता ही चुके हैं। इम्पोर्टेंट बांध के बारे में और जान लेते हैं। कोयना बांध जो कि कोयना नदी पर है, जायकवाड़ी बांध गोदावरी नदी पर है, विल्सन बांध प्रबंध नदी पर है, वैतरना बांध वैतरना नदी पर है, मूला बांध मूला नदी पर है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने एबव ऑल के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? के पत्र में हस्ताक्षर किए, यहाँ पर मिस्टेक हो गया, हस्ताक्षर के पत्र में किए हैं। तो ये किसने किए? ये किए हैं एडीबी ने यानी एशियन विकास बैंक ने। एशियन विकास बैंक और एजुकेशन एवल ऑल एव यानी ई ए फाउंडेशन ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। दोनों स्कूल ना जाने वाले और जोखिम वाले बच्चों, जो स्कूल ना जाने वाले और जाने वाले जोखिम वाले बच्चों को गुणवत्ता प्राथमिक शिक्षा में लाने के लिए 100 मिलियन डॉलर, कितना? 100 मिलियन डॉलर की संयुक्त परियोजनाएं करेंगे। संगठन यह सुनिश्चित करने के लिए 10 देशों में परियोजनाओं को लागू करेंगे कि कम से कम तीन लाख बीस हज़ार, कितने? तीन लाख बीस हज़ार स्कूल ना जाने वाले बच्चों को गुणवत्ता प्राथमिक शिक्षा के उनके अधिकार का एहसास हो। अब बात आती है एडीबी की, तो एडीबी का जो फुल फॉर्म है एशियन विकास बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है माडलू यांग फिलीपींस में। इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में मात्सुगु अस्कावा और यहाँ की जो स्थापना हुई थी एडीबी की वो हुई थी 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में इसरो अगस्त 2020 में ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान के किस देश के अमेजोनिया फर्स्ट उपग्रह को ले जाने के लिए तैयार कर रहा है? तो ये किसे कर रहा है? ये कर रहा है ब्राज़ील के। इसरो अगस्त 2020 में ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी P S L V polar satellite launch vehicle से ब्राज़ील के अमेजोनिया फर्स्ट उपग्रह को ले जाने के लिए तैयारी कर रहा है। अमेजोनिया फर्स्ट पृथ्वी अवलोकन के लिए पहला उपग्रह होगा जिसे ब्राज़ील में डिजाइन, इकट्ठा और परीक्षण किया गया है। ब्राज़ील के उपग्रह के प्रक्षेपण की पुष्टि की गई है, लेकिन नियोजित लॉन्च की तारीख पर स्पष्ट नहीं है। अब बात आती है ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील की जो राजधानी वो है ब्रासीलिया, मुद्रा है ब्राज़ीलियन रियल, राष्ट्रपति यहाँ के जायर बोल्सोनारो और यहाँ का राष्ट्रीय खेल है वो है फुटबॉल। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में his holiness the fourteenth Dalai Lama unillustrated biography नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो एक कौन है? ये है तेनजिन गेचे टेथिंग। कौन? तेनजिन गेचे टेंथिंग। दलाई लामा पर एक नई किताब अक्टूबर 2020 में जारी की जाएगी। कब की जाएगी? ये की जाएगी अक्टूबर 2020 में की जाएगी। इसमें उनके जीवन और समय की 400 से अधिक पहले कभी नहीं देखी गई तस्वीरें और दस्तावेज हैं। तीन सौ बावन कितनी? तीन सौ बावन पन्नों की पुस्तक his holiness the fourteenth Dalai Lama unillustrated biography जिसे लगभग पाँच वर्षों से लिखा जा रहा है, को दलाई लामा के सबसे करीबी सहयोगियों में से एक और 40 से अधिक वर्षों से उनके सलाहकार तेंजिन गेचे टेंथोंग द्वारा लिखी गई है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह से इतनी जानकारी मिलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार अगले पाँच वर्षों के दौरान कम से कम एक या अधिक महीनों पूर्व औद्योगिक स्तरों की तुलना में कितने डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म होंगे? तो ये कितने डिग्री होंगे? ये होंगे 1.5 डिग्री। अगले पाँच वर्षों के दौरान कम से कम एक या अधिक महीने पूर्व औद्योगिक स्तरों की तुलना में 1.5 डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म होंगे। यह मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यू एम ओ द्वारा चेतावनी दी गई है। पूर्व औद्योगिक समय के 1.5 डिग्री सेल्सियस तापमान को औसत तापमान मानते हैं। भारत सहित कई क्षेत्र अत्यधिक तापमान दर्ज करेंगे और आवृत्ति में वृद्धि होगी। अब बात आती है डब्ल्यू एम ओ की, तो डब्ल्यू एम ओ का जो मुख्यालय है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसकी स्थापना हुई थी वो हुई थी 23 मार्च 1950 में, और इसका जो महासचिव है वो है पैट्री तालास। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 से इतनी जानकारी मिलती है। ये तो रहा आज के Current Affairs, और हमने आपको कल एक क्वेश्चन दिया था उसका आंसर देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य के नादौन पुलिस स्टेशन को देश के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशनों में स्थान दिया गया है? तो ये किस राज्य के है? ये हिमाचल प्रदेश का है नादौन पुलिस स्टेशन, जो कि एक ज़िले में है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इसकी बहुत से लोगों ने आंसर सही दिया और कुछ लोगों ने गलत भी बोला। तो उन लोगों से निवेदन है कि पढ़ाई कीजिए और वीडियो को इसलिए बोलते हैं कि लास्ट तक देखिए, क्योंकि आप मिस्टेक ना करें। आपने परसों की वीडियो नहीं देखी होगी तो इसलिए इसका आंसर आप लोगों ने गलत दिया, तो इससे बोलते हैं कंटिन्यू वीडियो भी देखिए। और हम आपको कल के लिए क्वेश्चन देते हैं, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में 2020 का प्रतिष्ठित दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे मिला है? तो किससे मिला? ये मिला है। इसका जो भी आंसर हो वो आप कमेंट बॉक्स में देना, और आपको जितना भी उनके बारे में पता हो वो भी आप बताना। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर की और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।